सर्बाईक और एक लाग की डिमांड को लेकर पती ने मार पीट कर पतनी को घड से निकाला पेड़िता ने एस पी ओफिस में दर्च कराई शिकायत पती और ससुराल वालों के खिलाफ की कारिवाही की माँग शिवपुरी चिले के दिहाधाना शुईत्र के अंतरगात आने वाले से धेश्वर मेला ग्राउंड शिवपुरी की निवासी एक नव विवाहिता को पती और ससुराल पक्ष दहेज के लिए प्रताडित कर रहे हैं पेड़ता ने इसके शिकायत शनिवार को स्पी ऑफिस में दर्च कराई महिला ने पती और ससुराल वालों के खिलाफ दहेज के लिए प्रताडित करने और मार पीट कर घर से भागा देने का आरोप लगाया है स्पी ऑफिस पहुची महिला ने बताया कि उसकी शादी साथ महा पहले बदरवास के रहने वाले दिनेश पुतर रमेश रजक के साथ हुई थी शादी के कुछ समय बाद ही पती दिनेश रजक साथ वसंती रजक ताओ राजू रजक द्वारा दहेज में पलसर मोटर साइकल और एक लाग की मांग को लेकर उसे प्रताडित करने लगे ससुराल वालों ने आक्टूबर मेरी मारपीट कर मुझे खड़ से भगा दिया जिसकी डिपोच में मैंने थाने में दर्च कराई लेकिन ससुराल वालों ने इस केस में राजी नामा कर लिया जिसके बाद 11 दिसंबर को पती और सास ने मेरी मार पीट कर तक्ये से मुह दबा कर मुझे जान से मारने का प्रयास किया मैं किसी तरह ससुराल वालों के चंगुल से छूट कर अपने माई के पहुची महिला ने शनिवार को पुलिस अदिक्ष कारियाले में आवीदन देकर पती और ससुराल वालों के खिलाफ कारिवाही के जाने की मांग की है देकर बदर वास के शक्राल बदर वास क्या करता पती पानी पाउय प्टी में काम और तो फिर पीड़ी पीता है दाडू पीता है और मार पीट करता है उन से पैसे मांगते हैं पंच रुपे दे दो तो गंदी गंदी गाली देता है तो थाने में सकायथ की थी आपने हैं बहूं थी सर भाहा पे राजी नामा हुगा था। उसके बाद नोगा नोग दुभारा ले गए थे ऑफिर मतल्ड हां थगिए सिमुझतर अपर मानने ही कोशिक की थी तो फिर उसके बाद मैं मैं बहां से जूट बोलके मेडम की कोल बोलक में भाग आई थी वहां थी को उसने मार पीट कि ती जिए रात में मेरी तकिया से मुझ दवा के जान देने की कोशिज की थी पर उसके बात उने पोलिस से सखाइट नहीं कि मैंने में में को रात में पून किया था लेकिन मेडम ने मेरा फॉन है टेन नहीं किया कोंशी में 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 को फॉन किया था और कॉल रिकोर्ड में हैगा